वहाँ नूटने के बाद हम दूसरे वाले बोट पे चले गाником है वहां लूटने के लिए लालची बहुत हना ना ही है खाइर तो हम यहाँ पहुंचके देखे कि हमसे पहले यहाँ पर कुछ लालची लंगूर सा मंढरा रहा हो है बाबर हमको लगा कुछ देर के लिए हम गए हैंपर लेकिन इस ससुर का नाती हमको मारे उससे पहले हम इसको मारती है इसको मारने के बाद हमको पता चला कि यह अकेले नहीं हाई नवास्कार आज की वीडियो होने वाली है बई मज़दार काई कि हम खेल रहा थे कुछ रेंडम लोगों के साथ और हमने उनके सामने जो इंप्रेशन जमाया है का ही बताए चलिए पुड़ी कहानी ध्यान से सुनाए तो हुआ कुछ है इसता कि हम लोग सब अलग अलग उतरे जो की गलत बात है अच्छी बात यह है कि उतरने के साथ हमको हाथ में बंदूख मिल गया निस में के इस सफेधी का चमगादार को हमारे आरी ससरी के नाथी भागते भागते माल खाकर चलेगा है उसके बाद हमको पता चला कि हमरे पास में एक और हट जिसको हमने मारा अड़ी से सुरा अन्हरा ठका कहीं और गोली चलाना था इसके बाद हम जो है हाथ में उठाए एक एम और इंपुरेशन जमाने में जो है एकदम पूरा लगता है नहीं नहीं मारना शुरू किये जिसको स्थिर्फ इले आता है जादा कुछ आता नहीं है लिए हमने इनको मुक्ति यहां पर दे दिया पहले हां तो हम बता रहे थे कि साउट का लेंग में हमको ज्यादा आता नहीं हावा कि हम प्रियास कर रहे हैं सीखने का इंस्टराग्राम पर दो मोहतरमा है लेकिन हमको लगत अगर आप को पता होगा तो आप समझ रहांगे हैं इस इनको बचाने के लिए जाते हैं लेकिन हालात जो है वैसा नहीं बन पाया और हमारे तीन नमबर वाले भाई साब को नीचे प्रुचा दिया गया हम बोले कोई बात नहीं बाकी बचे खिलारीयों को बचाना हमारा काम है काय की चाचा हमारा नाव है लेकिन उसे पहले हमको जो है लूट पूत करना ज़रूरी है काय की अगर हम नीपड़ गये तो होना जरूरी बदराम है मतलब इतने रहा हमारे एक नमबर वाले भाई साब को हम बचाएंगे और हम उनके तरफ बढ़ गाया हाला कि वो दुस्मनों से घिड़े हुए थे तो जब हम उनके पास जा रहे थे हमको पता चला कि हम भी दुस्मनों में घिड़े हुआ है अब दुस्मन है हमारे पास में तो हम आखरी के चुपचाप से यहां बट गए काई कि हमको बचाने के लिए बचना ज़रूरी है और यहां पर एक अनरा को हम मारे काई की ससुरा कहां देख रहा था पता नहीं इसको मारने के बाद इसके बांकी टीमेट्स जो है वो हमरी तला इसको हम से मार खाना ही था एक्तम इसको हम जैसे तरह से फिनिस किये इसका टीमेट्स से सुरा स्पाइडल में हमरे उपर जम्प माला है अब यहां पर हमरा एचपी बहुत कम हो गया हमको जल्दी से यहां पर पहले हील करना पड़ेगा उसके बाद दुस्मनों के साथ में टील करना पड़ेगा लेकिन तब तक दो नंबर के उपर जो है आक्रमन करने के लिए दुस्मन लोग चला गया तो हम भी जो है बीना सोचे समझे घुश का एक्तम घुशने के बाद पता चला नीचे में कोई है तो हम भी निकाले मोलोटोब और जला के स्वाहा करने के तो हम बोले आओ भाईया सीरियों पर बचाते हैं तुमको लेकिन इतने में जो है एक टीमेट हुलकी मार रहा है जुसमन का घुशने का जो मारेगा हुलकी उसको मारेगा हम दुलती है लेकिन दुख की बात यह है कि यहां पर एक एक कड़के उसके सारे टीमेट्स चले हम आए उपर पता चला यहां पर इधर से बंदा सवा गया और ये करबर हमने यहां पर हग दिया उमर हो किया है ना पोचने के लिए नुरुआ भी नहीं है और हमारे दोनों इतना हगे कि यहां से स्लिप करके नीचे की तरफ गड़का तो हमने सोचा कि कोई बात नहीं उप इंपर इसन तो वैसे ही जम गया है नीचे जाएंगे चिकन इनके हाथ में डाव रेंगे एंपर जम जाएगा जाने के साथ हम को यहां पर बोट बोहत बोट मतलब हमको हमको लूट उ पर तो हुआ नहीं था, यहां पर लूट करनें कर रूट वहको लूट लूट इसल बावला मिल गया वहें के लूट एक छिए लीवार चिवूह तो में पहुंच की देखिए कि हमसनप लॉट पर हमको लगा कुछ दर के लिए हम गए भान मेरें लेकिन इस ससुर का नाती हमको मारे, उससे पहले हम इसको मारती है, इसको मारने के बाद हमको पता चला कि ये अकेले नहीं हाए, इसका यहाँ पर बहुत सारा लंटा सा भाए, हमने साथ को दिया अग्दम पेल करा है, बताईए, ये एक दिखा करके, दो से मरवा देता हमको ल करने का भी मौका नहीं बिला इतने में पता चला हमारे एक नंबर वाले भाई साम नौक के फिनिस भी हो गया जो कि बहुत दुख्की बात है हमने रहते हमेशा होने नहीं दे सकते हैं लेकिन हमको हील करना भी जरूरी है वरना हमारे साथ अगर कुछ बुरा हुआ तो हम अकेलिए है तो हमको बचाने वाला हुए कोई नहीं है इतने में हमारे सीन नंबर वाले भाहिस भी इनद리ाव करके। तो हालात कुछ ऐसा बन रहा था कि हम जब भी उनको बचाने के लिए जा रहे थे हमारे पास में दुस्मन चले आ रहे थे वही हुआ लेकिन अच्छी बात यहां पर यह है कि वह एक दूसरे को जो है अच्छे से कवर करके मतलब बचा उचा लिए रिकॉल करके लेकिन आप ब यहां पर यहां पर उचल कर रहा था इतने में हमारे एक नंबर वहाई इस अप फिर से नौक है अब हमारे पर प्रेसर आगया कि जल्दी समको जाना है और यहां पर इस ससरा को ठिकाना लगाना है दोनमबर वाले भाई-साब फिनिस भी होगए एक नंबर वाले भाई-साब निकलना पड़ेगा जहां पर बहुंसारे दुस्मनों का देना हो रखा है तो हमने पेरा पेरा सब को घेरा घेरा मारा मतलब कि हमने मारा अच्छी बात यहाँ पर कि हमारे तीन नंबर वाले भाई साथ सेफ है तो हम बोले कि ठीक भाई आते हैं लगे हाथी यहाँ पर जो कुछ लोग है उनको हम निप्टा देते हैं तो हम यहाँ पर हीरो पंती करने क लिए आगे जा रहा है थे तिने में पता चला हमारे तीन नंबर वाले भाई साथ भी नौक हो गए नौक होने के साथ वो फिनिस भी हो गए अब सारा जिम्मेवारी हमारे कांधों पड़ा गया चिकन का और हम देखिए यहां पर गधों के तरह चटाई उड़ा रहे थे हमको लगा पटापट गोली लेकिन हम बच गया और तुने में पता चला हमारे पास में पीला का प्रावबा को इससरा घूम रहा आप देखिए अच्छी बात यहां पर यह वैसे तो रेंडम लोग नौक होने के बाद मतलब आउट होने के बाद बाहर चले आते हैं लेकिन यहां पर यह तीनों भाई साब रुख कर हमरे मैच का इंतजार करने लगे हैं कि हम चिकन निकाल पाते हैं कि नहीं हम भी बोले भाईया हमरा नाम चाचा है और ऐससे नहीं चलता है हम चिकन निकाल के ही रहता है सोलो वरसेस स्कॉाड में तो यहां पर हम जो है सबसे पहले इसको फिनिस किए लेकिन इतने में हमको पता चला कि गुंडे और भी हमारे आस पास है हम बोले जोन बहुत छोटा हो चुका है सब सब पहले यहां से निकल लेते हैं हमने पास है चटाई हम निकाल के चटाई लगा के खटाई ओड़ गए जो भी बोलो है तो झाल हम tasty zone के तरफ बढ वाल लेंगे तो हम यहां आगे बढ़ रहे यहां पर हमको एक एनमी जो है वह दिखा जिसको मारने का सोचे लेकिन से सोच कोई और भी सोच लिया था हम बोले हैं ठीक है बेटा प्रुख जा तोरा सवचाले यहां बना देंगे से सराइए कहां पर आले पर लेटा हुए ना त लेकिन बच गए किस मत बाड़ी यहां था बाचे काई कि हमको उपर वादा जिंदा रखा है चीकन निकालने के लिए और हम निकाल करके दिखाएंगे अमारे तीन रेंडम्स को जो है चीकन दिलवाएंगे तो हम पहले बोले यहां से भंग लेते हैं काई कि यही मौका है जित हम बोले भाई आराम से लेट जा कुछ ने करना है थोड़ी दिर के बाद जब कुछ सब कुछ सांथ हुआ हमको दिखा एक लाउंटा हम उसको मारे और जैसे हम उसको मारे पता चला कि सब्सक्राइब आखड़ी बंदा था और इसके साथ चिकन डिनार हमना हो गया और हमारे किई टीम मेड से हम चाहितना ज़ाधा इंप्रेश हुए कि इनको लगा कि हमीं वह देवता है हमीं वह भेजे हुए अवदार है जो इनको चिकन का जिला सकते हैं मतलशणु सब कुछ है तो यह लोग चो है हमको फिर से इंवाइड भेज़े हम फिर से चिकन करवाएंगे हम तो हम सोचे कि दूसरा में चिकन करवाएंगे और उसमें हिरो बन जाएंगे फिर से अभी लोग बड़ा इंप्रेस हो जाएंगे फिर हमसे हमरा चानेल के बारे में पूछेंगे लेकिन जैसा आप सोचते हैं इसा होता नहीं है देखिए किसे तो दूसरी बार फिर से ऐसा कुछ हुआ कि हमारे सारे टिममेट्स मढ़ गए सिवाए दो नमबर के और वह फिर से मुसीबत में थे और हम बिना सोचे समझे उनके तरफ बढ़ गए का कि हम तो हीरो है ना हीरो खुद को समझ के हम आगे आये थे लेकिन यहां पर पता चला कि बहुत सारा विलन है अब एतना विलन से मार खाने में पहले हमारे दो नमबर वाले भाईचा फिनिस हुए और हम भी फिनिस होता है तो हम बोले कोई बात नहीं एक री बार तो मड़ा हाना नीचे जाकर के चिकन निकाल तो उनकुत्त है यह लोग सांथ हो गए जो कि पिछल लेकिन ऐसा नहीं हुआ देखें कैसे तो लूट पूट करने के बाद हमारे अंदर का हीरो जो है वो जाक गया हम इन लोगों को सब को छोड़ करके जो है दुस्मनों के तरफ गारी चला के आगर बढ़ गया काई कि हम सोच लिए हम सलमान खान और ले लेंगे सब का प्रान लेकिन ऐसा हुआ नहीं मेरी जान हम पर सब बोली मार का हमको यहीं बढ़र कर दिया उसके बाद हम बहुत बुरा हाल हो गया हमको फ्रीस कर दिया हमको बहुत दुख हुआ फिर हम बोले कोई बात नहीं हम इनसे जो है बे सर्मों के तोरह भीक मांगने लगे रिकॉल कर दो भाइया हम आएंगे तभी तुम लोगो चिकंडेल वाएंगे और अच्छे लोग थे हमको रिकॉल कर दिया तो दीसरी बार हमको जो है बहुत सेफ खेलना था लेकिन हम जो है यहां पर धीर धीर एक नंबर वाले भाईजाब को बचाने के लिए आगे बर रहे थे हमको पता उसके बाद उन लोगों का हमको रिक्वेस्ट भी नहीं आया जो कि आना भी नहीं चाहिए हम सकल भी नहीं दिखा सकते थे अपना हला कि सकल तो नहीं दिखाते हैं मतलब इसमें जो भी राइखार तो यही था उमेद करते हैं कि आपको यह वीडियो अच्छा लागा होगा लाइक कि जगा कमेट कि जगा सेयर कि जगा बात बख्या में मिलते हैं अगली वीडियो में जो कि अच्छी होगी तब तेक लेका कहते जी आए बाइबाए